हिमांशु गुप्ता। यूपीएससी परीक्षा को देश के साथ विश्व की सबसे कठिन परीक्षाओं में से एक माना जाता है। इस परीक्षा को पास करने के लिए उम्मीदवारों को सालों तक कड़ी मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन इसके बाद भी चुनिंदा लोगों को ही सफलता मिलती है। वहीं इस प्रतिस्पर्धा के बीच इतनी कठिन परीक्षा को बिना किसी कोचिंग की मदद से तीन बार क्रैक करना कोई साधारण काम नहीं है। इस असाधारण कारनामे को अंजाम दिया है यूपी के IAS ऑफिसर हिमांशु गुप्ता ने। साधारण परिवार से आते हैं हिमांशु। हिमांशु गुप्ता बरेली के एक छोटे कस्बे सिरौली के रहने वाले हैं। हिमांशु गुप्ता एक बेहद साधारण परिवार से आते हैं। इनके पिताजी एक चाय का छोटा स्टॉल लगाया करते थे। उसके बाद इनके पिताजी ने घर में ही जनरल स्टोर खोल लिया। यहाँ पर हिमांशु गुप्ता भी अपने पिताजी की सहायता करते थे। हिमांशु गुप्ता ने अपनी इंटर तक की पढ़ाई आंवला के बाल विद्यापीठ से पूरी की। जब हिमांशु गुप्ता अपने इंटर की पढ़ाई कर रहे थे तो इनको अपने विद्यालय पहुँचने के लिए 30 किलोमीटर लंबा सफ़र तय करना पड़ता था। हिमांशु बचपन से ही ऑफिसर बनकर देश की सेवा करना चाहते थे। हिमांशु ने बारहवीं के बाद डीयू की प्रवेश परीक्षा दी और बिना किसी ट्यूशन के प्रवेश परीक्षा पास कर ली, जिसके बाद हिंदू कॉलेज से हिमांशु ने बीएससी और एमएससी की डिग्री हासिल की। हिमांशु ने जब हिंदू कॉलेज में प्रवेश लिया तो इनके सामने बड़ी समस्या पैसों को लेकर थी। इनके पास इतने पैसे नहीं थे कि ये यूपीएससी की तैयारी कर सके और अपने सपने को पूरा कर सके, इसलिए इन्होंने घर घर जाकर कोचिंग देना शुरू कर दिया। इसके साथ इन्होंने ब्लॉगिंग पर भी काम किया, जिससे इन्हें कुछ पैसे मिलने लगे। इसके अलावा स्कॉलरशिप के माध्यम से भी इनको काफ़ी राहत मिली। हिमांशु गुप्ता को एमएससी में गोल्ड देकर सम्मानित किया गया। इसके बाद इन्होंने गेट की परीक्षा में भी टॉप किया। एम फिल और यूपीएससी की तैयारी एक साथ शुरू की। यूपीएससी की तैयारी करने में हिमांशु के लिए पैसा सबसे बड़ा रोड़ा बन रहा था, इसलिए हिमांशु ने पैसों की कमी को दूर करने के लिए गेट के बाद एम फिल करने के लिए फॉर्म सबमिट कर दिया। इनको विश्वविद्यालय की तरफ से फेलोशिप मिलने लगी, लेकिन एमफिल और यूपीएससी की तैयारी एक साथ करना इनके लिए बेहद बड़ा टास्क था। इसके लिए इन्होंने शेड्यूल बनाया और अपना आधा आधा समय दोनों को दिया और दोनों का परिणाम एक ही दिन आया। वर्ष 2018 के यूपीएससी की पहली परीक्षा में हिमांशु की रैंक कम आई और आईआरटीएस ऑफिसर की पोस्ट मिली, जिसके कारण हिमांशु ने पोस्ट ज्वाइन नहीं किया और दोबारा से सिविल सेवा की परीक्षा के लिए आवेदन कर दिया। वर्ष 2019 में इंडियन पुलिस सर्विस मिली, जिसको हिमांशु गुप्ता ने स्वीकार किया और ट्रेनिंग के लिए हैदराबाद चले गए। लेकिन हिमांशु का सपना IAS बनने का था, इसलिए आईपीएस की ट्रेनिंग के दौरान भी सिविल सेवा की परीक्षा के लिए आवेदन कर दिया और 2020 में तीसरी बार परीक्षा पास कर इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस IAS हासिल कर ली। हिमांशु ने खुद पर विश्वास और मेहनत से सफलता हासिल की। हिमांशु ने यह सफलता खुद पर विश्वास और मेहनत से हासिल की है। हिमांशु ने अपनी परीक्षा तैयारी के लिए इंटरनेट का सहारा लिया और डिजिटल तरीके से मॉक टेस्ट दिए। जो भी स्टडी मटेरियल उन्हें इंटरनेट में मिलता, उसकी हार्ड कॉपी निकाल लेते और पढ़ाई करते। हिमांशु ने इंटरव्यू में बताया कि वह बच्चों की अच्छी पढ़ाई के लिए ज़िंदगी भर काम करते रहेंगे। गाँव के मेधावियों को अच्छी गाइडेंस नहीं मिलती, उन्हें समय के सदुपयोग के बारे में बताने वाला कोई नहीं होता, वो सेट रूटीन में ज़िंदगी व्यतीत करते हैं। हिमांशु का कहना है कि यूपीएससी की तैयारी आप किसी कस्बा या गाँव में रहकर भी कर सकते हैं, इसके लिए दिल्ली आना ज़रूरी नहीं है। आप घर बैठकर इंटरनेट की मदद से अच्छी रणनीति बनाएँ और खुद को तैयारी के लिए मज़बूत बनाएँ।